Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra का दूसरा हिस्सा जल्द ही शुरू होने वाला है, लेकिन इससे पहले जनता के लिए राहुल ने एक नई पेशकश की है। हाल ही में उनकी लद्दाख यात्रा काफी चर्चा में रही, खासकर बाइक पर सवार राहुल की तस्वीरों और वीडियो को लोगों ने बहुत ही पसंद किया। अब राहुल की लद्दाख यात्रा की नई तस्वीरें सामने आई है, देखिए इस रिपोर्ट में।
Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra को एक साल हो गए हैं। 7 सितंबर 2022 को यात्रा की शुरुआत की गई थी। इस यात्रा से राहुल गांधी की छवि में बहुत बदलाव देखने को मिले हैं और अब एक बार फिर राहुल गांधी एक नए रूप में सामने आए हैं। कभी किसानों के बीच, कभी बाइक मैकेनिक्स के साथ, तो कभी ट्रक और बस पर सवार राहुल गांधी लगातार जनता के बीच पहुंच रहे हैं। लद्दाख में भी राहुल गांधी ने बाइक से यात्रा की। अपनी लद्दाख यात्रा को राहुल गांधी ने Bharat Jodo Yatra का हिस्सा बताया था। उन्होंने कहा था कि हम उस समय यहाँ आना चाहते थे, लेकिन ज़्यादा ठंड और मौसम सही न होने की वजह से हमें परमिशन नहीं मिली थी। लद्दाख यात्रा में राहुल गांधी ने बाइक चलाई थी, जिसकी कुछ तस्वीरें और वीडियो अब कांग्रेस के ऑफिशियल एक्स अकाउंट से पोस्ट की गई है। साथ ही लिखा गया है कि मेरी बाइक पर Bharat Jodo Yatra, लद्दाख के विषमकारी परिदृश्य के पार लेह से कारगिल तक की मेरी यात्रा का पूरा वीडियो 14 सितंबर को देखने को मिलेगा। वहीं इस पोस्ट के साथ एक वीडियो भी शेयर की गई है, जिसमें राहुल गांधी बाइक चलाते नजर आ रहे हैं। कांग्रेस पार्टी का यह कहना है कि Bharat Jodo Yatra जारी है। अब इंतजार है कि Bharat Jodo Yatra पार्ट टू कब और कहां से शुरू होती है। DB Live की रिपोर्ट।